दोस्तों, अगर आप लोगों ने कोई भी एनबीएफसी से लोन लिया है और वहाँ पे कोई भी ईसीएस एक्टिव है और रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हो, उसके वजह से जो है ecs bounce कर रहा है, तो दोस्तों आप लोगों के घर पे जो है ईसीएस का केस का नोटिस आपके घर पे आएगा थ्रू कुरियर। तो आप लोगों के साथ भी ये हो सकता है, क्या मिला है उनको सारा कुछ डिटेल में आप लोगों को बताऊंगा, क्या है उसमें लिखा क्या है सारा कुछ उसमें मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए दोस्तों। आप लोग इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को हिट कर दो, ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन जब भी मैं आप लोगों को शेयर करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिल जाए आप लोगों को। दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है ईसीएस जो कि एक्टिव करवाते हैं, ईसीएस का मतलब क्या होता है, है इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस। यहाँ पे क्या होता है कि ऑटोमेटिकली आपके बैंक से जो है अमाउंट डिडक्ट करेगा और इसके लिए आपसे परमिशन लिया जाता है और आप लोग वो अप्रूव कर देते हो। तो यहाँ पे अगर आपका ईसीएस अगर BOUNCE करता है तो वो एक तरीका का cheque bounce की तरह ही दिखा जाता है। लेकिन दोस्तों दो धाराएं अलग होता है, आप सबको पता है। ईसीएस का BOUNCE का जो धारा होता है वो सेक्शन 25 के अंदर जो है पेमेंट एंड सेटलमेंट एक्ट 2007 का होता है, और जो cheque bounce का है वो है सेक्शन 138 निगोशिएबल एक्ट 1881 के तहत जो है वो अलग होता है। तो दोस्तों यहाँ पे एक सब्सक्राइबर के पास एक कुरियर आया है जो कि उनको मिला है ecs bounce का, लेकिन ecs bounce का नहीं उनके पास आया है cheque bounce का। तो आपको सारा कुछ मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, तो वीडियो देखिए ध्यान से, आप लोगों के पास भी जा सकता है इस तरीके का मेल या फिर कुरियर से थ्रू। तो स्क्रीन पे आप लोग जैसे देख पा रहे हो यहाँ पे notice under section 138 of the negotiable instrument act, इस तरीके का नोटिस उनके घर पे गए हैं और ये मुझे इसके पीडीएफ करके मुझे भेजा गया है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है online legal format for a notice under section 138 of the negotiable instrument act to be issued after bouncing और dishonour of cheque drafted by your online department. आप लोग सोचो यहाँ पे 138 सबसे पहले आप लोगों को बता दिया वो cheque bounce का होता है, ईसीएस का होता है अलग। तो आप लोगों ने यहाँ पे कोई चेक तो दिया ही नहीं है, तो cheque bounce का कैसे हो गया? यहाँ पे 138 निगोशिएबल एक्ट कैसे लगेगा? लेकिन इनके पास एक एडिट करके मैसेज आया है, वो मतलब जो भेजा गया है उनको फॉर्मेट, वो मैं आप लोगों को पढ़ के सुना दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए लिखा है, डेटेड दिया हुआ है 17/11, मतलब दो दिन पहले आया है ये, टू मनोज भंडारी जिनका नाम है, उन legal notice under section 138 negotiable instrument act sir, the ECS number, number दे दिया एक ईसीएस का, डेटेड लिखा है 11/9/2022 for an amount of fifteen thousand five hundred जो कि ओवरड्यू है, issued by your discharge of the financial liabilities to us. बाकी सब बहुत सारा कुछ लिखा है और कुछ लिखा लिखा है लेकिन उसमें कुछ फिल नहीं किया हुआ है। तो आप यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे ऊपर में लिखा है 138 निगोशिएबल एक्ट और नीचे लिखा है, यहाँ पे देख रहे हो आप ईसीएस नंबर दिया हुआ है। ये कैसा मतलब पॉसिबल कैसा है? अगर आपको ईसीएस का कोई नोटिस आता है, आता है तो ईसीएस के तरफ से ही आएगा, ईसीएस में लिखा होगा पूरा। तो यहाँ पे ऊपर में cheque bounce का आ रहा है, नीचे आ रहा है ईसीएस का नंबर, मतलब उनको पता ही नहीं है कि क्या ईसीएस है क्या cheque bounce है, वो अलग है या फिर सेम है, नहीं मालूम उन लोगों को। एडिट किया भाई, एडिट करना आज के टाइम में एडिट करना मतलब एक बच्चा भी एडिट करना उन लोगों को आता है। तो इसी तरीके से आप लोगों को पता है कि क्या क्या अभी हो रहा है, क्या क्या एडिट करके क्या क्या मतलब आप लोगों को भेजे जाते हैं।
तो यहाँ पे ये तो आपको दिख रहा है, तो आप लोग अगर बोलोगे कि भाई ये फ्रॉड है, आप लोग, अब मुझे कैसे पता? दोस्तों गूगल तो आप लोगों को पता है, वहाँ पे अगर आप लोग सर्च करोगे तो सारा कुछ आप लोगों को गूगल में मिल जाएगा। तो मैंने भी सोचा कि चलो सर्च करके देख लेता हूँ। तो सर्च जब ने मैंने किया तो दोनों मैंने देखिए दोनों साइड बाय साइड लगाया, सेम चीज़ है, थोड़ा बहुत इधर उधर एडिट किया है। और यहाँ पे क्या है, cheque bounce का ये एक legal notice का फॉर्मेट है जिसको वो लोगों ने, उन लोगों ने गूगल से डाउनलोड किया, एडिट किया, फिर उसको मेल भी किया और कुरियर के थ्रू घर पे भी भेजा। तो आप लोगों के घर पे भी इस तरीके का नोटिस आ सकता है। COURT का नोटिस अलग होता है, आप सबको पता है। COURT में अगर आपका केस जाता है तो वहाँ पे आमन भेजा जाएगा, मजिस्ट्रेट या फिर कौन से केस के ऊपर है वो सारा कुछ डिटेल्स लिखा होगा। COURT का पेपर अलग होता है, वो स्टैंप लगा होगा COURT का, जिसमें जिस भी COURT का जो केस वहाँ पे डाला गया है। तो यहाँ पे आप लोग जैसे देख पा रहे हो साइड बाय साइड दोनों पिक्चर में सेम है, सिर्फ कुछ एडिट किया गया है। तो यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके का डराने का काम कर सकता है। एक और नया जो है डराने का प्रोसेस ecs bounce हो रहा है। मैसेज तक सही था, अभी जो है घर को कुरियर में, कुरियर के थ्रू भी आप लोगों को भेजा जा रहा है, लेकिन भाई एडिट करना सीखा नहीं सही से, तो गलत एडिट करके भेज दिया। जो भी भेजा है भाई एडिट थोड़ा सा सही कर लो, लोग ऐसे डरेगा नहीं। तो दोस्तों आप लोगों को भी यही बोलना चाहता हूं कि अगर इस तरीके का कोई भी आप लोगों को घर पे मेल कुरियर के थ्रू कुछ भी नोटिस थमा जाए तो आप लोग डरिए मत, पहले आप उसको ध्यान से देखिए, ध्यान से समझिए, या फिर आप मुझे फॉरवर्ड कर सकते हो, मैं उसको देख के बताऊंगा क्या ये सही है क्या वो गलत है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलिए tata bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।